Hi everyone, कहते हैं जीवन की सबसे बड़ी गलती वही होती है जिस गलती से हम कुछ सीख नहीं पाते। आज हम बात करेंगे diabetes की बीमारी में होने वाली कुछ गलतियों के बारे में जो जाने अनजाने में कुछ पेशेंट्स कर जाते हैं। मैं Dr Sumit Shrivastava आज आपको बताऊंगा चार कॉमन गलतियों के बारे में जो diabetes के पेशेंट्स दुनिया भर में करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंटली आज हम डिस्कस करेंगे इन गलतियों से बचने के कुछ तरीकों के बारे में और कैसे इन गलतियों से बचकर हम diabetes के इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। बात करेंगे हम पहली कॉमन मिस्टेक के बारे में, जो है स्किपिंग मील्स और स्किपिंग मील टाइमिंग्स। बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि diabetes patients या तो खाना नहीं खाते या तो खाने की टाइम में गड़बड़ी करते हैं। अब ये चीज़ करने के पीछे तीन कॉमन कारण देखे जाते हैं। या तो पेशेंट्स बिजी होने की वजह से खाना खाना भूल जाते हैं, या भूख न लगने की वजह से खाना नहीं खाते, या तीसरी कॉमन मिस्टेक diabetes के पेशेंट्स करते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि खाना न खा के वो अपना वज़न कम कर सकते हैं। दोस्तों, मील स्किप करने की वजह से तीन कॉमन इश्यूज पेशेंट्स के सामने आते हैं। पहला इशू है शुगर में फ्लक्चुएशन। ऐसा बहुत बार देखा जाता है कि diabetes के पेशेंट्स खाना स्किप करने के साथ-साथ अगर अपना diabetes का डोज उस टाइम पे ले लेते हैं तो उनकी शुगर स्लो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरा कॉमन इशू जो पेशेंट्स को होता है वो है थकान या लो एनर्जी लेवल्स। ऐसा हमने देखा है कि अगर हम कोई पर्टिकुलर मील स्किप करते हैं तो एक थकान हमारे शरीर में आती है जो दिन भर हमें सताती है। तीसरा कॉमन प्रॉब्लम जो diabetes patients को मील स्किप करने की वजह से रेगुलर बेसिस पे होता है वो है वज़न बढ़ना। बहुत बार रेगुलर बेसिस पर मील स्किप करने की वजह से हमें एक हंगर का बाउट आता है, जिस वजह से बहुत बार हम कोई नॉन न्यूट्रिशियस फूड जो भी सामने रखा है उसका सेवन कर लेते हैं, जो रेगुलर बेसिस पे करने से हमारा वज़न काफ़ी हद तक बढ़ सकता है। अब हम बात करेंगे दूसरी कॉमन मिस्टेक के बारे में, जो है skipping medicines. Central disease control Atlanta की एक स्टडी के हिसाब से 20% पेशेंट्स अमेरिका में रेगुलर बेसिस पर अपनी मेडिसिन स्किप करते हैं। एज डॉक्टर्स हम ये जानते हैं इंडिया में ये परसेंटेज 20 या उससे ज़्यादा ही होगा। Diabetes patients में मेडिसिन स्किप करने के कॉमन कारण होते हैं या तो बिजी रहने की वजह से मेडिसिन स्किप करना या याद नहीं रहने की वजह से मेडिसिन स्किप करना। बट एक तीसरी कैटेगरी होती है पेशेंट्स की जो जानबूझ के अपनी मेडिसिन स्किप करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि उन्हें ये देखना है कि मेडिसिन स्किप करने की वजह से उन्हें कोई तकलीफ होती है या नहीं। Diabetes की बीमारी में ये मिस्टेक बहुत कॉमनली देखी जाती है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि मेडिसिन स्किप करने की वजह से पेशेंट्स को कोई सिम्टम्स नहीं आते। Diabetes की जगह पर अगर पेशेंट्स पीठ दर्द या सर दर्द की किसी बीमारी में अपनी मेडिसिन स्किप करें तो वो दर्द उन्हें एहसास दिलाता है कि उन्हें मेडिसिन लेना ज़रूरी है।
लॉन्ग टर्म में diabetes के मेडिसिन स्किप करना काफ़ी डेंजरस है क्योंकि शुगर बढ़ने की वजह से काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। अब हम बात करेंगे एक स्पेशल कैटेगरी के बारे में, उन पेशेंट्स के बारे में जो इंसुलिन का यूज़ करते हैं। पेशेंट्स को इन जनरल इंसुलिन के बारे में काफ़ी डाउट्स होते हैं। इन डाउट्स के वजह से पेशेंट्स काफ़ी गलतियां करते हैं। मैंने आपके कन्वीनियंस के लिए इंसुलिन के यूसेज में होने वाली गलतियों को पांच कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहले मैं बात करूंगा इंसुलिन स्टोरेज को लेकर। पेशेंट्स को ये समझना ज़रूरी है कि केवल उसी इंसुलिन को फ्रिज में रखना ज़रूरी है जो इंसुलिन वो यूज़ नहीं कर रहे हैं। जो पेशेंट्स इंसुलिन को रेगुलर बेसिस पर यूज़ कर रहे हैं उस इंसुलिन को रूम टेम्परेचर पर रखा जा सकता है 28 दिन के लिए कंफर्टेबली। दूसरी कॉमन मिस्टेक जो इंसुलिन को लेकर पेशेंट्स करते हैं वो है मील टाइमिंग का इंजेक्शन के साथ प्रॉपर कोऑर्डिनेशन या टाइमिंग नहीं रखना। इंसुलिन प्राइमरीली तीन टाइप की होती है। पहली इंसुलिन होती है अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन, जो कि खाना खाने के सिर्फ पाँच मिनट पहले दी जाती है। दूसरी इंसुलिन होती है रेगुलर इंसुलिन, जो खाना खाने के 45 मिनट्स पहले दी जाती है। और तीसरी होती है लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, जिसका मील टाइमिंग के साथ कोई भी एडजस्टमेंट करना ज़रूरी नहीं होता। पेशेंट्स को इंसुलिन इनिशिएशन के वक्त अपने डॉक्टर से क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस लेना ज़रूरी है कि इस पर्टिकुलर इंसुलिन का मील टाइमिंग के साथ किस तरीके से एडजस्टमेंट होना चाहिए। अगर ये इंस्ट्रक्शंस क्लियरली फॉलो नहीं की गए तो इंसुलिन लेने के बाद भी पेशेंट्स की शुगर में काफ़ी फ्लक्चुएशन होता है और या तो शुगर हाई या लो हो सकती है। इंसुलिन के बारे में तीसरी मिस्टेक होती है इंसुलिन नीडल को लेकर। अगर इंसुलिन नीडल टाइम पे नहीं बदली जाए तो पेशेंट्स को इंजेक्शन साइट पे काफ़ी पेन होता है। एक बेसिक रूल जो मैं मेरे पेशेंट्स को बताता हूँ वो है, चाहे वो सिरिंज हो या इंसुलिन पेन की नीडल हो, दो बार से ज़्यादा उस इंसुलिन सिरिंज या नीडल को यूज़ नहीं करना चाहिए। चौथी कॉमन मिस्टेक पेशेंट्स को होती है इंसुलिन साइट को लेकर। ऐसा देखा जाता है कि साइट ऑफ इंजेक्शन, जिस जगह पर इंसुलिन दी जाती है, वो अगर रेगुलर बेसिस पर नहीं बदली गई तो उस जगह पर चर्बी का जमा हो जाता है। बहुत बार रिपीटेड इंजेक्शंस देने की वजह से वो जगह सुन हो जाती है और ऐसा देखा गया है कि रिपीटेडली उसी जगह पर इंजेक्शन देने की वजह से इंसुलिन का प्रॉपर इफेक्ट भी नहीं होता और शुगर कंट्रोल में उसकी हमें पूरी मदद नहीं मिलती। पांचवी और आखिरी मिस्टेक जो मैं पेशेंट्स को इंसुलिन यूज़ के वक्त करते हुए देखता हूँ वो है improper sugar monitoring. Insulin initiation के वक्त बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट्स की शुगर की मॉनिटरिंग रेगुलर बेसिस पर फ्रीक्वेंटली की जाए। ये करने की वजह से ही डॉक्टर को अंदाज़ा मिल पाता है कि पेशेंट्स का इंसुलिन का डोज किस तरीके से एडजस्ट किया जाए। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि इंसुलिन इनिशिएशन के वक्त पेशेंट्स डॉक्टर के साथ रेगुलर बेसिस पर कम्युनिकेट करते रहें, जिसकी वजह से डॉक्टर्स को उनके इंसुलिन के डोज का अंदाज़ा मिल जाता है और अल्टीमेटली शुगर कंट्रोल में इसका काफ़ी फ़ायदा होता है।
चौथी कॉमन मिस्टेक जो diabetes के पेशेंट्स करते हैं वो है इर्रेगुलर फॉलोअप। Diabetes में सिम्टम्स न होने की वजह से बहुत बार diabetes के पेशेंट्स अपना फॉलोअप डॉक्टर के साथ रेगुलर बेसिस पर नहीं करते। अमेरिकन डायबिटिक एसोसिएशन और RSSDI India के निर्देश के अनुसार एटलीस्ट तीन महीने में एक बार diabetes के पेशेंट्स को उनके डॉक्टर के पास रेगुलर फॉलोअप करना ज़रूरी होता है। बहुत बार मैं अपनी प्रैक्टिस में देखता हूँ कि पेशेंट्स सालों साल वही पुराना ट्रीटमेंट कंटिन्यू करते हैं जो डॉक्टर ने उन्हें उनकी पहली या दूसरी विजिट में प्रिस्क्राइब किया हो। रेगुलर फॉलोअप के वक्त आपके ट्रीटिंग डॉक्टर आपकी बीमारी का एक थरो इवैल्यूएशन करते हैं। मेडिसिन एडजस्टमेंट के साथ साथ कुछ एडिशनल टेस्ट करने की भी वो सलाह देते हैं, जिससे इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया जा सके कि diabetes की बीमारी में बाकी ऑर्गन्स पर कुछ कॉम्प्लिकेशंस है या नहीं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है आपको diabetes की बीमारी में आपके डॉक्टर के साथ रेगुलर फॉलोअप रखना। तो फ्रेंड्स, आज हमने बात की diabetes की बीमारी में होने वाली कुछ कॉमन गलतियों के बारे में और हमने कोशिश की आपको ये बताने की कि इन गलतियों को कैसे सुधारा जाए। टिम फार्गो का कहना है, success is commonly found in a pile of mistakes. अगर हम ये बात हमारी कॉन्टेक्स्ट में समझें तो diabetes का कोई भी पेशेंट्स इन गलतियों को दूर करके सक्सेसफुली सिर्फ अपनी शुगर ही कंट्रोल नहीं कर सकता, बल्कि diabetes की वजह से होने वाले काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस को लॉन्ग टर्म के लिए टाल सकता है। मैं doctor Sumit Shrivastava Lifeblyss की पूरी टीम की तरफ से आपकी अच्छी सेहत की कामना करता हूं। टिल देन एक बात याद रखिए, no mistakes as your health is at stake.